नमस्ते बागवान भाइयों, स्वागत है आपका apple farming Maharashtra YouTube channel में। बागवान भाइयों, आप देख रहे हैं कि यह है ड्रैगन फ्रूट का प्लांट और इसमें जो फ्रूट लगा है आप देख सकते हैं, ये इस साल का जो है चौथा प्रोडक्शन है, यानी चार बार इसमें फल लगे हुए हैं, ये चौथी बार है। तो इसमें फ्रूट का साइज़ देख सकते हैं आप, लगभग 400-500 ग्राम तक साइज़ है। अभी भी ये हरा हुआ है, अभी पका नहीं हुआ है, अभी लगभग एक सात से आठ दिनों में ये पक जाएगा। तो किसान साथियों, आप भी इसकी खेती करना चाहते हैं या इसके बारे में अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब कर ले, और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक भी करना। तो किसान साथियों, आप भी अगर ड्रैगन फ्रूट फार्मिंग का सोच रहे हैं तो आपको ड्रैगन फ्रूट फार्मिंग के बारे में पूरा नॉलेज लेने के बाद ही आप जो है इसकी फार्मिंग करना, या फिर अन्य फलों के बारे में आपको अगर प्लांटेशन करना है तो उसके भी आप पहले सबसे पहले तो पूरी जानकारी ले लीजिएगा, उसके बाद में ही फ्रूटिंग जो है फ्रूट प्लांट की जो है प्लांटेशन करना चाहिए। तो आप देख सकते हैं यह है सी वैरायटी, इसका फ्रूट साइज थोड़ा छोटा है और अभी मैंने आपको जो पहले बताया था वो है जंबो ड्रैगन। तो हमारे पास अभी दोनों ही वैरायटी अवेलेबल है। ये कुछ छोटे-छोटे फ्रूट भी लगे हुए हैं, देख लीजिए, और मात्र डेढ़ से दो साल के पौधे हैं और इनमें जो है फ्रूट भी लगा हुआ है। तो कहीं पर जो है तो अभी न्यू फ्रूट बर्ड भी लग रहे हैं, देख लीजिए। ये कली है ड्रैगन फ्रूट की। आप भी अगर ड्रैगन फ्रूट की खेती करके अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो हमने ये ट्रेलिस सिस्टम किया है। ट्रेलिस सिस्टम में क्या होता है किसान भाइयों कि इसमें पौधे ज़्यादा लगते हैं और पौधों की संख्या ज़्यादा रही, रहेगी तो आपको प्रोडक्शन भी ज़्यादा मिलेगा, सीधी सी बात है। लेकिन इसमें जो है आपको थोड़ा मेंटेनेंस ज़्यादा आएगा, यानी कि ये तार वगैरह, ये एंगल, एंगल की जगह पर आप पोल सिस्टम भी कर सकते हैं। तो ट्रेलिस मेथड में जो होता है कि प्लांट की जो है ज़्यादा लग जाते हैं और आपको प्रोडक्शन भी ज़्यादा होता है और उसके लिए आपको मेहनत भी ज़्यादा लेनी पड़ती है, क्योंकि ट्रेलिस सिस्टम में क्या होता है कि प्रॉपर मैनेजमेंट करके ही आपको पौधे जो है इस, इस सिस्टम पर ऐसे इस तरह से चढ़वाने पड़ते हैं, देख लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं एक, ये दो, तीन, चार, वो एक पाँच छः और पाँच फ्रूट तो ऑलरेडी लगे हुए हैं और यहाँ पर जो है तो ड्रैगन फ्रूट की कलियाँ भी निकल रही है। तो इस तरह से इन इस जंबो वैरायटी का जो है रिज़ल्ट है, बहुत बढ़िया वैरायटी है और सी वैरायटी भी बहुत बढ़िया है, लेकिन फ्रूट का साइज़ थोड़ा बहुत जो है कम ज़्यादा हो जाता है। अभी हमने यहाँ पर कुछ फ्रूट जो है हार्वेस्ट भी कर लिया है, देख लीजिए। तो इस तरह से आप जो है तो ड्रैगन फ्रूट की फ़ार्मिंग कर सकते हैं, बहुत बढ़िया खेती है। इसमें ज़्यादा पेस्टिसाइड या फंगिसाइड का यूज़ नहीं करना पड़ता है। ज़रूरत पड़े तभी आप एक या दो बार कर लिया तो एडजस्टेबल हो जाता है। वो देख सकते हैं आप यहाँ पर जो है तो ये ट्रेलिस के नीचे भी देख ले, देख सकते हैं, यहाँ पर भी दो फ्रूट लगे हुए। जो यहाँ के जो ब्रांचेस होती है, सब ब्रांचेस, उसमें भी जो है तो कहीं ना कहीं फ्रूट लगे हुए और उसके ऊपर जो देख लीजिए, अभी यहाँ पर फ्रूट लग रहे हैं। हमने पहले दो बार, तीन बार जो है तो इससे फ्रूट हार्वेस्ट कर लिए थे। अभी ये लास्ट वाला जो सीज़न है इसका, ड्रैगन फ्रूट का। किसान साथी, और इसमें एक ख़ास बात जो है कि ड्रैगन फ्रूट की फ़ार्मिंग आप जब करते हैं तो इसमें एक बहुत बढ़िया बेनिफिट जो होता है कि ये लगभग चार टाइम में जो है आपको जो है चार चार टाइम पीरियड में जो है आपको फ्रूट देता है। तो लगभग देख लीजिए अभी जो है इसमें फ्रूट लगा हुआ है। अब मैंने आपको पहले जैसे बताया कि कहीं पर कलियाँ भी लग रही है। इसी तरह से ये जून से स्टार्ट होता है तो अक्टूबर, अभी अक्टूबर महीना चल रहा है, आज की सात तारीख है, छः सात पाँच छः। तो इस तरह से ये साइकिल जो है इसकी कंटिन्यू चलती रहती है। बस इसमें जो है आपको ध्यान रखना होता है कि खाद वगैरह टाइम टू टाइम दिया तो ये बहुत बढ़िया प्रोडक्शन आपको दे सकता है। तो महाराष्ट्र में जो है बहुत सारे किसान साथी अभी कर रहे हैं और जो करना चाहते हैं उनके लिए ये जानकारी थी। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और चैनल पर अगर आप नए हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए किसान साथियों, और हमें भी सपोर्ट कीजिए। ऐसे ही नए फ्रूट प्लांट के बारे में जानकारी लेकर हम आते ही रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।